Hi friends, welcome to all और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है गाइस। तो आज का जो वीडियो है गाइस वो मैंने बहुत सारे व्यूअर्स की रिक्वेस्ट पे बनाया है गाइस, जिसमें कि मोस्ट कॉमनली लोग पूछते हैं कि मेरे Mouth के inside infection हो गया है। तो ये जो Mouth के inside infection होता है ये किन किन कारणों से होता है और इसे आप कैसे समझेंगे कि ये infection है या नहीं है। तो सबसे पहले चीज़ जानते हैं कुछ कारण जिसके वजह से आपके Mouth के अंदर infection हो सकता है। तो उसमें जो मोस्ट कॉमन कॉज होता है गाइस वो होता है फंगल infection. तो ये जो फंगल infection है इसे हम किस प्रकार से Mouth के अंदर इसके क्या-क्या सिम्टम्स हैं और क्या-क्या इसके फीचर्स हैं जो आपको आ, समझने में मदद कर सकते हैं कि ये फंगल infection है या नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि आपको अचानक से जीभ के ऊपर जो है एक लेयर्स दिखेंगी वाइट वाइट कलर की, जैसे आप फोटो में देख रहे हैं। तो ये जो लेयर है जब आप इसे स्क्रब करेंगे, यानी कि जब आप इसे क्लीन करेंगे अपने हाथों से तो या टंग क्लीनर की मदद से, तो वो क्लीन हो जाएंगे, बट ये अगेन फिर से जम जाएंगे। तो ये जो जमता है ये एक्चुअली कैंडिडा एल्बिकेंस जो होता है फंगल्स, उसके कारण ये infection हो रहा है आपके मुंह के अंदर। और इसे पहचानने का एक तरीका है कि जब भी आप इसे स्क्रेप करेंगे तो ये इजीली स्क्रेप आउट हो जाएगा और ये हमारे मुंह के अंदर जीभ के अलावा हमारे मुंह के अंदर जो चिक म्यूकोसा है, बकल म्यूकोसा है, अंदर के सतह पे ये गुलाबी सतह के ऊपर बहुत ही फॉर्मली एडहेयर नहीं होती है और जब आप इसे स्क्रेप करते हैं तो ये आप अंगूठे से भी इसे दबा के हटा सकते हैं। तो आपको ये बहुत ज़्यादा फॉर्मली चिपका हुआ नहीं मिलेगा। और साथ में किन्हीं किन्हीं पेशेंट्स को जो होते हैं बर्निंग सेंसेशन भी होता है, जैसे कि आपके जो टंग है उसके अगर infection के कारण जो पैपिलाज हैं, जिसे हम लोग फीलीफॉर्म पैपिलाज कहते हैं, तो वो जो है वो लॉस हो जाते हैं ड्यू टू फंगल infection. तो वहाँ पे आपको बर्निंग सेंसेशन की भी समस्या हो सकती है गाइस। और एक और चीज़ है कि इसके बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जिसमें कि जो मोस्ट कॉमन है वो आपका एरिथमेटस कैंडिडियासिस होता है। तो एरिथमेटस कैंडिडियासिस में क्या होता है कि जो आपका टंग है उस पर कोई भी वाइट कोटिंग नहीं रहेगी। जैसा कि आप फ़ोटो में देख रही हैं कि देख रहे हैं कि इसमें कोई भी वाइट कोटिंग नहीं है और ये पूरी तरह से रेड है। ऐसा लगेगा कि आपको इसका जो अपीयरेंस है टंग का वो बिल्कुल स्मूथ हो गया है, जबकि नॉर्मल कंडीशन में जो टंग होता है वो कुछ इस तरह का जैसा आप फ़ोटो में देख रहे हैं वो है। लेकिन जो एरिथमेटस टंग है, जो फंगल infection से एसोसिएटेड टंग है, उसका जो अपीयरेंस है गाइज वो स्मूथन हो जाता है और आपको बर्निंग सेंसेशन भी होगा। आप बिल्कुल भी गर्म चीज़ या फिर तीखी चीज़ नहीं खा पाएंगे, आपको जलन महसूस होगा। तो इस तरह से जब आपको सिम्टम्स दिखे तो आपको समझना चाहिए कि आपको डॉक्टरी सलाह की ज़रूरत है। और जैसे ही आपको ऐसा लगता है कि आपके मुंह के अंदर वाइट वाइट सफ़ेद दाग जम जाते हैं और वो छुड़ाने से छूट जाते हैं, तो आपको समझना चाहिए कि ये किसी infection का साइन है। तो इस तरह से आप उस चीज़ को समझ पाएंगे कि Mouth के अंदर जो infection है वो फंगल infection हो सकता है। बट आप इसे खुद से भी जज कर सकते हैं, या फिर आपको इस चीज़ से अगर बहुत ज़्यादा परेशानी है तो आपको बिल्कुल इसे इग्नोर नहीं करना चाहिए और डॉक्टरी सलाह लेनी चाहिए। इसके अलावा कुछ लोगों में देखा गया है कि जो जो लोग के जीभ पे सेंट्रल एरिया जो होता है, जो डॉर्सम ऑफ टंग होता है, नॉर्मली जो होता है उसका अपीयरेंस कुछ आप फ़ोटो में देख रहे हैं अभी, वो इस प्रकार होता है। लेकिन जब ये फंगल infection से एसोसिएटेड होता है तो समटाइम्स क्या होता है कि इसके जो बीच के पार्ट है वो रेड हो जाते हैं। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ जो सेंट्रल पेपिलाज थे जो टंग में प्रेजेंट थे नॉर्मल कंडीशन में, वो फंगल infection के कारण वहाँ से वो हट चुके हैं। तो यहाँ पे जो अपीयरेंस हो जाता है टंग का वो रेड हो जाता है सेंट्रल में, क्योंकि वहाँ से पेपिला का लॉस हुआ है और चारों तरफ नॉर्मल स्ट्रक्चर प्रेजेंट है, इसलिए बीच में वो एरिथमेटस एरिया आपको दिखेगा और आपको बर्निंग सेंसेशन भी हो सकती है। तो गाइज़ ये थे कुछ लक्षण जो कि टंग में या फिर आपके गाल के सतह में या कई बार पैलेट में भी ये चीज़ होता है। तो पैलेट में जो ये प्रॉब्लम होती है वो भी वाइट आपको लेयर्स मिलेगा जो इजीली रब आउट हो जाएगा। तो गाइज़ आपको इसको खुद से आप समझ सकते हैं। और अगर आपका जो पैच है, जो white patch है वो रब नहीं हो रहा है, मीन्स ये किसी और कंडीशन से एसोसिएटेड है, हो सकता है ये ल्यूकोप्लेकिया से एसोसिएटेड हो, हो सकता है कि अगर आपने जो वाइट पार्ट है उसे हटाया रगड़ के तो वहाँ पे ब्लीडिंग होने लग गई। तो अगर ब्लीडिंग होती है गाइज़ तो ये हो सकता है कि ये फंगल infection ना हो और ये लाइकेन प्लानस हो सकता है। तो गाइज़ अगर आपको लगता है कि मुंह के अंदर वाइट वाइट परत जम गई है दही के जैसे या छोटे छोटे white spots हो गए हैं, तो आप इसे अगर खुद से छुड़ाने पे ये छूट जा रहा है तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये फंगल infection होता है। अदरवाइज़ ये लाइकेन प्लानस से एसोसिएटेड हो सकता है, ल्यूकोप्लेकिया से एसोसिएटेड हो सकता है। और कई बार क्या होता है, जब हम बीमार होते हैं तो एंटीबायोटिक थेरेपी चलती है, तो जो ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक होते हैं उसके कारण से जो वहाँ पे क्या होता है कि फंगल infection ग्रो करने लगता है। और कुछ ऐसे पेशेंट्स जो कि बहुत सारे इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग ले रहे हैं, कुछ ऐसी बीमारी जिसमें उन्हें इम्यूनोसप्रेसिव ड्रग दिया जा रहा है, तो भी उन्हें फंगल infection होने के ज़्यादा चांसेज होते हैं। डायबिटीज़ के केसेस में भी फंगल infection होने के ज़्यादा चांसेज होते हैं। एचआईवी के केस में भी फंगल infection होने के चांसेस होते हैं। तो अब फंगल infection ना हो इसके लिए क्या करना चाहिए? तो अपने ओरल हाइजीन को मेंटेन करें और अगर आपको लगता है कि ये फंगल infection है और आपने डॉक्टरी सलाह ली है तो उसके हिसाब से आप मेडिसिन यूज करें। वो बिल्कुल जो दाग है आपका जो बार बार छुड़ाने से छूट जाता है और फिर अपीयर हो जाता है, तो ये बिल्कुल ठीक होने वाली बीमारी है गाइस, तो ये ठीक हो सकती है। किसी भी लोग, किसी भी आपको इस तरह से प्रॉब्लम या सिम्टम्स दिख रहे हैं तो आप मुझे इनबॉक्स में मैसेज कर सकते हैं, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और एक और फंगल infection है जो ओल्डर एज ग्रुप में पाया जाता है, तो वो जो infection है गाइज उसमें क्या होता है कि जो आपका जो वर्टिकल हाइट है Mouth का वो कम हो जाता है, क्योंकि आपके टीथ, बहुत सारे टीथ जो हैं वो निकल चुके हैं, तो आपका जो वर्टिकल हाइट है जैसे आप देख रहे हैं वो कम हो जाता है, जिसके कारण लिप के पास यहाँ पे कॉर्नर ऑफ द लिप के पास सेलाइवा का एकुमुलेशन होता है। तो इस एकुमुलेशन के कारण जो है वहाँ पे फंगल infection ग्रो कर सकता है। तो भी ये जो फंगल infection है ये मोस्टली ओल्डर एज ग्रुप में होता है, या फिर वैसे लोग जो लोग डेंचर पहनते हैं उन्हें भी ये infection हो सकता है। तो जब भी आप जैसे भी आप लोग अगर अपने मिसिंग टीथ को नहीं बनवाते हैं ओल्डर एज ग्रुप में, तो कॉर्नर ऑफ द लिप के पास वहाँ पे सलाइवा एकुमुलेट होता है और वहाँ पे फंगल infection ग्रो करता है, जिसके कारण जो है एंगुलर चिलाइटिस बनती है। तो ये जो चिलाइटिस है गाइज़ ये भी आ, जो है ओल्डर एज ग्रुप में मोस्टली देखा गया है। तो इसके लिए भी आप एंटी फंगल थेरेपी ले सकते हैं, कीटोकोनाजोल है, फ्लुकोनाजोल है, बहुत सारे ऐसे ड्रग हैं जो कि एंटी फंगल हैं और आप उसे यूज कर सकते हैं, बट बिना डॉक्टर के सलाह के आप इसे यूज़ ना करें।
ये वीडियो बनाने का ये पर्पस है गाइस कि आपको इससे हेल्प मिले और आप इस चीज़ को नज़रअंदाज ना करें। तो कई बार कई बार होता है ऐसा कि हमें बर्निंग सेंसेशन है और हम इसे इग्नोर करते हैं, हम इसे नज़रअंदाज कर देते हैं। तो उस चीज़ से बचने के लिए ये वीडियो है गाइस और उम्मीद करती हूँ कि ये दिए दिए गए सारे जो जानकारी है आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगा। Thank you so much for view watching my videos and if you like please share and subscribe my channel. Thank you so much.